शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे में आपको घबनाने की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं है बिग ब्लीस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लीस एप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा समाल बिग ब्लीस खुश्यों की अपनी दुकार ब्राजील और अर्जेंटीना में सूखे के हालातों के चलते सोयबीन के उत्पादन अनुमान में लगातार कटोती की जा रही है USDA ने भी सोयबीन की रिपोर्ट जारी की है जिसमें उत्पादन अनुमान में कटोती की गई है जिस हिसाब से ब्राजील और अर्जेंटीना के उत्पादन अनुमान में विभीन एजेंसियों द्वारा कटोती की जा रही है इससे सोयबीन के खरीदार अमेरिकी सोयबीन की ओर रुख कर सकते हैं जो कि आगे चल कर सोयबीन की कीमतों में बड़ातरी का मुख्य कारण बनेगा चीन जैसे सोयबीन के बड़े खरीदार ऐसे में अमेरिकी सोयबीन की ओर रुख कर सकते हैं जो कि अमेरिकी सोयबीन के लिए अच्छी खबर है। इससे आने वाले समय में अमेरिकी सोयबीन के दाम और चड़ सकते हैं। हम पहले ही US सोयबीन वायदा 1600 डॉलर के पार जाता हुआ देख चुके हैं। वहीं जानकारों के अनुसार 18 जन्वरी 2022 से सोयबीन में 2.70 डॉलर की बढ़त देखी जा चुकी है। जानकारों के अनुसार सोयबीन की कीमते आने वाले दिनों में 17 डॉलर प्रती बूशल तक पहुँच सकती हैं। अगर विदेशों में सोयबीन की कीमतों में बढ़त आती है तो इसका असर भारती सोयबीन की कीमतों पर भी जरूर देखने को मिलेगा। वर्तमान में NCDEX पर सोयबीन की कीमते 650 के करीब हैं। विदेशों में बड़त होती है तो NCDX पर भी स्वेवीन की कीमते उच्छल सकती हैं और इसका असर हाजीर पर भी देखने को मिल सकता है किसान को अच्छे दाम मिलते दिखाई दे सकते हैं अच्छल सकता है